Hi, good afternoon. अब मैं आपको आज काफ़ी दिनों बाद फार्म का टूर दे रहा हूँ। इससे पहले आई थिंक जब हम फार्म में थे तब जो गर्मी की बची हुई फसलें थी वो हट रही थी। एक सेकंड में अपने फ़ोन की थोड़ी ब्राइटनेस बढ़ा लूँ, मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा, सॉरी। ओके जी, तो अब आप देख रहे हैं कि जो सारे फार्म पे जो बेड्स हैं वो हमने पराल से ढक दिए हैं। तो ये क्या है, पराल क्या है, ये मल्च का काम कर रही है। तो जिससे एक तो इसमें जो जंगली पौधे हैं, वीड्स, वो कंट्रोल में आ जाते हैं और मॉइस्चर भी रिटेन हो जाता है। आई थिंक लास्ट टाइम जब हमारी बात हुई थी तब हमारे यहाँ ड्रिप इरिगेशन नहीं हुई थी, एंड इस समय ये हमने ड्रिप इंस्टॉल कर ली है। और अगर आपको पीछे दिख रहा है तो वो सोलर पैनल्स लगे हैं छत पे, जिससे ये जो पंप है ये चलता है। By the way, happy Diwali belated everyone. And okay, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अब हमने क्या-क्या लगाया है। सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ, हमने जो फार्म है अपना वो सेक्शंस में डिवाइड कर रखा है। ये जो सेक्शन है यहाँ पे हम ग्रेन और ऑयल सीड उगाते हैं। तो यहाँ पे हम जो थोड़ा बहुत ग्रेन उगाते हैं, जो इस समय गेहूं लगा हुआ है, ये जो है ये हमारा खाने से ज़्यादा हम बीज बचाने के लिए यूज़ करते हैं, ताकि हमें बाज़ार से बीज ना खरीदना पड़े। ये जो बीज स्वाधीनता है ये बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। मैं इसको एम्फेसाइज नहीं कर सकता, क्योंकि इस समय जो ज़्यादा सीड कंपनीज हैं वो मोनसेंटो के अंडर आ रही हैं और फिर मतलब हम उन पे पूरी तरह से डिपेंड कर हो जाएंगे अगर हम अपने बीज नहीं बचाते। बाय द वे, जहाँ पे कुछ नहीं उगता ना, वो भी स्पेस हम यूटिलाइज करने के लिए, देखिए यहाँ पे मैंने रसभरियाँ लगा रखी हैं। सॉरी, जब मैं कह रहा हूँ मैंने, तो मतलब कि बिंद्रेश, दिलवर भैया, रविंदर, हम सभी इसमें इंक्लूडेड हैं। तो ये जो रसभरियों का पौधा है, इसका जो सबसे बढ़िया बात है वो ये कि ये परमानेंट लगा रहता है और जैसे जैसे सर्दियाँ आती हैं इसमें फूल पड़ना शुरू हो जाते हैं। फिर उसके बाद जैसे मैंने आपको ये दिखाया, ये है, ये सूख जाएगा तो इसके बाद इसके अंदर से रसभरी निकल आती है। रसभरी मैंने देखा है कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा चलती हैं। ओके, मैं आपको और आगे ले जाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, जैसे जब हमारे पास पराल नहीं थी, पराल ये है चावल का स्ट्रॉ, आपने सुना होगा दिल्ली में अगर आप हैं, खास करके आसपास के किसान पराल जला देते हैं, तो हमें तो पराल जितना मिलता है हम उसको एज मल्च की तरह इस्तेमाल करते हैं। जब हमारे पास अभी पराल नहीं थी तो राजीव भैया हमें गत्ते दे देते हैं, तो हम गत्तों को भी मल्च पे कर देते हैं। अब इसके बीच में ये हमने मटर लगा रखे हैं, ये मूलियाँ लगा रखी हैं। मूलियाँ अब जैसे ही थोड़ी मोटी हो जाएंगी, अब आप देख रहे हैं थोड़ी अभी तो थोड़ी नहीं काफ़ी पतली हैं, जैसे ये थोड़ी मोटी हो जाएंगी हम इनको निकालना शुरू कर देंगे। और हम कंटिन्यूअस प्लांटिंग करते हैं, तो जैसे जहाँ से हम मूली निकाल लेंगे वहीं पे हम मूली का एक और बीज भी लगा देंगे। अगर बीच में सिग्नल ख़राब होना शुरू हो जाएगा ना तो आप मुझे बताइएगा। बाय the way, ये जो आपको पीले पीले पैकेट दिख रहे हैं ना, ये हमें सीड्स गिफ्ट भेजे थे गजानंद अग्रवाल जी ने। आ, उनका काउ ग्रेजिंग करके एक चैनल है, तो उन्होंने हमें बड़े सारे सीड्स भेजे थे जो हमने लगाए हैं। और उस दिन आ, ये ये जैसे जो इमली का पेड़ है हमारे यहाँ सक्सेसफुल अभी तक कोई पूरा बड़ा नहीं हुआ, पर हमारी जो इमली कंपोस्ट में आती है उसी से बीज से चीज़ें निकल आती हैं। ओके, I am sorry अगर आप मुझे गुड मॉर्निंग या कुछ भी कह रहे हैं, मैं जवाब नहीं दे पा रहा, मैं फार्म पे फोकस हूँ, मैं कमेंट्स नहीं देख पा रहा, तो प्लीज़ इस बात को ना पर्सनली मत लीजिएगा, है ना, मोस्ट रिस्पेक्टफुल इंटरप्रिटेशन वाली जो बात है। अच्छा, ये है ब्रॉड बीन, जिसे हम देसी भाषा में क्यों क्यों कहते हैं। और ये जो बीन्स है इसको हम तो आ, कच्चा ही खा लेते हैं, पर मैंने सुना है जो इसके पका के जो सूखे हुए सीड्स होते हैं उनको भी भून के काफ़ी अच्छा स्नैक बनता है, जो साउथ में ज़्यादा पॉपुलर है। और पिछले साल मुझे जो मेरा फ्रेंड है अंशुल, शून्य फार्म जो चलाता था बीर में, उसने ये कुछ स्नो पीस दिए थे। जो आ, ये जो हैं थोड़े चौड़े रहते हैं, इनका जो दाना है इतना मोटा नहीं होता, जब खाने लायक होते हैं तो इनका दाना मोटा नहीं होता, मोटा हो गया तो मतलब फिर वो सीड पे जा रहा है, सीड सेविंग करनी पड़ेगी आपको। पर आ, ये एशियन सब्जियां जो होती हैं, जैसे स्टीयर फ्राई हो गया, जैसे आप बकचॉय का स्टीयर फ्राई बना रहे हैं उसमें ज़्यादा आता है। तो ये डंडियाँ हमने इसलिए लगा रखी हैं अगर आप गार्डनिंग में नए हैं, क्योंकि ताकि ये जो मटर है इसको चढ़ सके। एक आ, एक और चीज़ जो है, ये हमसे गलती हुई है, मुझे बिंद्रेश ने बताया कि वो लोग जो है सरसों और गेहूं इकट्ठे लगाते हैं, पर उसने मुझे रेशो नहीं बताई थी, तो हमने बहुत सारा सरसों जो है गेहूं के साथ ही लगा दिया और ये टू मच हो गया, जबकि किलो में किलो गेहूं के बीच में सिर्फ 10 ग्राम सरसों का बीज होना चाहिए था। ओके, मैं आपको आगे दिखाता हूँ। ये जो है ना, इसे हम जैसे कहते हैं ऊरी लगाना, ये तो खैर अब देखिए ये जो है यहाँ पे हमने क्या किया, ऊरी नहीं लगाई हमने, जो एक एक करने की बजाय हमने बड़े सारे मूली के बीज फेंक दिए, ठीक है। अब ये बड़ा घना निकल आया है, तो हम क्या करेंगे, ये जो है एज सैलेड निकाल लेंगे, तो इससे इसकी थिनिंग भी हो जाएगी, क्योंकि एक मूली को उगने के लिए आसपास दो दो इंच की जगह तो चाहिए, तो ही वो मोटी होगी। बाय the way, ये जो पेड़ है, आप लोग अगर कोई रिकॉग्नाइज कर सकता है तो बताइए, नहीं तो मैं थोड़ी देर में बताऊंगा। मैं आपको फेयर होने के लिए पूरा इसका पत्ते की क्लियर फोटो दिखा देता हूँ।
ठीक है, अब फार्म के दूसरे हिस्से में चलते हैं। तो ये जो हिस्सा है यहाँ पे अगेन हम ग्रेन और ऑयल सीड, यानी कि गर्मियाँ हो तो मक्की और सर्दियाँ हो तो गेहूँ उगाते हैं, साथ में सरसों और अलसी। अलसी इज फ्लैक्स। हैप्पी दिवाली सरा सारा। ये है जो अलसी उगी हुई है। तो अगेन हम लोग क्योंकि गुड़ाई नहीं करते तो चीज़ें थोड़ा धीरे चलती हैं। तो हमने इस समय क्या किया है कि ये जो no-till के लिए हमने इसको पराल को हटाया, इसमें अलसी लगा दी और बीच बीच में जो है जो हमने पौध ग्रीन हाउस में तैयार किया है, ये लेटस का पौधा है। लेटस जो है इंडिया में इतनी पॉपुलर नहीं है, पर जैसे सैलेड के लिए बहुत ही स्वाद लगती है, खासकर अगर आप मूंगफली या तिल की ड्रेसिंग बना ले। बाय द वे ये तो एक रैंडम पाइनएप्पल मैंने लगा रखा है। पाइनएप्पल का क्या है कि आप जूस वाले से पाइनएप्पल का सर ले आइए, आप इसको लगा दीजिए और ये जड़ पकड़ लेता है। अच्छा, अब आप देखेंगे कि इस समय अगर घर में आपके किचन में प्याज रखे हुए हैं तो प्याज भी ना लुंगना शुरू कर देते हैं, मतलब इसके हरे पत्ते आ रहे हैं। आ, और जब मैंने इसको ज़मीन में लगा दिया है तो ये छोटे छोटे प्याजों में बदल जाएगा, मतलब ये स्प्लिट हो जाएगा। अगर मैं इसको पहले भी छील लेता तो मैं देखता इसके अंदर दो छोटे प्याज होते, पर मैंने इसको इसलिए लगाया कि इसके पत्ते जब बड़े हो जाएंगे तो हम वो काट के स्टीर फ्राई और सैलड्स में खा सकते हैं। बाय द वे अपडेट का कोई पूछ रहा था कि आज हम अपडेट डालेंगे या नहीं, तो जी हाँ, अपडेट एक आध घंटे में अ, अभी बस एक्सपोर्ट हो रहा है, उसके बाद वो आ जाएगा। ये हमारे रुई के पौधे लगे हैं। ये मुझे हाल ही में पता लगा है कि रुई का पौधा परमानेंट लगा रहता है, जो कि हमने दियों के साथ अधिकतर जो जोत बेची है वो अपनी इसी सुच्ची रुई की बेची है। बाय द वे अब हम सीड्स भी बेच रहे हैं, आप हमारी वेबसाइट से खरीद सकते हैं। तो क्योंकि हम अपने बीज बचाते हैं जो कि ऑर्गेनिक ही ऑर्गेनिक हैं और ओपन पॉलिनेटेड हैं। आयुष्मान जी जी कॉयली कर्ल्स जो है peepal farm के साथ ही काम करती हैं, ये हमारी टीम का रिमोट सदस्य हैं। शौर्य जी, farming का तो मेरा शौक जैसे हुआ मुझे जब मैंने अपना आईटी वाला काम छोड़ा तो मेरा farming में शौक हुआ कि भाई मैं अपना सफरिंग फुटप्रिंट बंद करूं और थोड़ा सेल्फ रिलायंट बनूं। तो थोड़ा यूट्यूब से थोड़ा पूछ के, थोड़ा जब वॉलंटियर्स आए तो ऐसे और थोड़ा एक्सपेरिमेंट करके सीख गए। ये हमने जो लगा रखे हैं ये कैलेंडुला है। कैलेंडुला उगाना उगाना बहुत आसान है और इसके जो फूल हैं इसकी बड़ी अच्छी दवाई बनती है। ओके, और इसके आगे हाँ ये सरसों हमने उगा रखी है, पर इसको हम बीज पे नहीं जाने देंगे। ये हमारे सरसों जो है हमारे साग के लिए है। ये बीच में लगा चकुंदर विच इज बीट रूट, और uh, ये लगी अरूगला।
अरूगुला भी अगेन एक सैलेड है, तो जो लेटस है और अरूगुला है वो आप काफ़ी अच्छा मिक्स रहता है। अरूगुला का बड़ा स्पाइसी, थोड़ा मस्टर्ड, थोड़ा मूली के पत्ते जैसा तेज़ एक स्पाइसी फ्लेवर रहता है। इलायची का पौधा मैंने आपको लगाया, बताया था हमने लगाया है, पर ये कामयाब नहीं रहा, तो इसको हम काट काट के एज एज मल्च ही यूज़ कर रहे हैं। अब अधिकांश जगह आप देखेंगे जो धनिया वगैरह है सब कुछ है वो स्क्वायर्स में लगता है, पर उसमें फिर आपको हर बारी बेड प्रिपेयर करना पड़ता है, हर बारी आप उसी मिट्टी पे चल रहे हैं। तो ये जो धनिया है हम तो कतार में ही लगा रहे हैं और ये ठीक निकल आया है। अगेन धनिया भी हमारा ये अपना बीज ही है। बीच बीच में जो रैंडमली ये फेनल निकली हुई है जिसे हम सौंफ कहते हैं। यहाँ सौंफ की कड़वी वाली वैरायटी लगती है जिसका थोड़ा गहरा रंग होता है। जो हरी वाली सौंफ है, मीठी सौंफ, वो यहाँ पे नहीं लगती, हर हर वातावरण हर पौधे को नहीं सूट करता। और बाय the way ये लगी हुई है मेथी। जी नहीं, अब हम उस आ, पेड़ की बात करें तो वो जो पेड़ था वो दालचीनी का नहीं था, वो था कपूर का। हमारे यहाँ दालचीनी का पेड़ भी लगा है पर वो अभी छोटा है। अच्छा, ये हम इस तरह पनीरियां लगाते हैं ज़मीन में ही। तो अभी इसको अभी मैं देख के नहीं बता सकता, जब थोड़ा पत्ता बड़ा होगा तो मैं बता पाऊंगा कि ये क्या लगा है, क्योंकि गोभी ब्रॉक गोभी हो गई, ब्रोकली हो गई, बकचॉय होगा, इन सब की ये जो बीज भी सिमिलर लगते हैं और पनीरियाँ भी सेम। तो जब ये थोड़े बड़े हो जाएंगे, जैसे ऐसे बड़े हो जाते हैं, तो हम इनको निकाल निकाल के इधर उधर शिफ्ट कर देते हैं। जो मैं सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हूँ ना सर्दियों में, लेकिन जिस चीज़ के लिए, वो है गाजर। ये गाजर भी हमारे अपने बीज की है और एक ही गाजर से आप बहुत सारा बीज निकाल सकते हैं। गाजर और फेनल, सौंफ, ये जो है एक ही फैमिली के हैं। बाय the way अगर आप ध्यान दें तो आप देखेंगे कि हमारे खेत के बीचों बीच भी बड़े सारे पेड़ लगे हुए हैं। ये मैं इसलिए कर रहा हूँ कि ठीक है, चाहे सब्जी की पैदावार थोड़ी कम हो जाए, पर गर्मियों में काम करना थोड़ा आसान रहेगा, ताकि थोड़ी मतलब जितने वृक्ष रहेंगे थोड़ी छाया होगी, और प्लस वृक्षों से जो सॉइल की वाटर रिटेंशन वाली कैपेबिलिटी है ना, जो पानी को पकड़ने की क्षमता है, वो ज़्यादा हो जाती है। और अब आगे आगे आप देखेंगे तो पानी की समस्या जो है विश्व में भी बढ़ रही है और भारत में भी बढ़ रही है, और ये आगे आगे नज़र आएगी। हिमाचल में अभी क्योंकि खुला पानी है तो लोग इस बारे में सोच नहीं रहे, पर ग्राउंड वाटर यहाँ भी नीचे जा रहा है। ओके, अब हम चलते हैं इधर। ओके, ये जो पांच बेड हैं ये आलूओं के। अब आलूओं का बीज बचाने में मैं हमेशा फेल रहा हूँ। अगर किसी के पास कोई टेक्निक है तो प्लीज़ मुझे ईमेल कर दीजिएगा। मैं डीएम नहीं चेक करता, तो मेरा ईमेल है Robin at peepal farm dot O R G. आप प्लीज़ मुझे जो भी सजेशन है वहाँ दीजिएगा।
राहुल जी, आप शुरू से हमारे साथ जुड़े नहीं, ये जो स्ट्रॉ हमने डाला है ये एज अ मल्च डाला है। आप मल्च को गूगल कर सकते हैं ताकि आपको पता लग जाए मल्च के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। वैसे मेरा एक फार्मिंग वाला वीडियो फ्राइडे को भी आना है, पर वो सारा अनफॉर्चुनेटली इंग्लिश में रिकॉर्ड हुआ हुआ है, वो पिछले साल का है। मनन जी, बहुत जल्द ही अपडेट आ रहा है, एक आध घंटा आपको रुकना पड़ेगा। खैर, ये जो पांच बेड हैं ये आलूओं के, तो आलूओं का हम क्या करते हैं, आलूओं के लिए हम खुदाई नहीं करते। तो शायद आ, एक मैं आपको दिखाता हूँ, मैं दिखा नहीं पाऊंगा आपको हटा के, पर हम क्या करते हैं कि जैसे हमने नीचे गोबर बिछा दिया, ठीक है, गोबर जो थोड़ा कच्चा गोबर नहीं, जो थोड़ा सड़ रहा है कुछ दिनों से, उसको बिछा दिया, उसके ऊपर आलू की आंखें काट काट के रख दी, ऊपर इसके मल्च डाल दी, तो इसका जो हार्वेस्टिंग है उसके लिए हमें ज़्यादा खुदाई नहीं करनी पड़ेगी, आलू ज़्यादा ऊपर ऊपर ही लगा रहेगा। अब मैं वाईफाई से ना थोड़ा दूर जा रहा हूँ, आप लोग बता दीजिएगा सिग्नल यदि ख़राब हो तो। कौस्तुभ जी, ये जो जो भी आपके जानवरों वाले सवाल है ना, आप फ्रेंड्स ऑफ peepal farm में पोस्ट करिए, वहाँ पे आपको कोई उत्तर दे देगा। ये लगे हमारे बैंगन। अब मेरे को ये खेती वगैरह और बागवानी का जब शौक नहीं था, मैं शौक तो मुझे शुरू से है, जब मैंने शुरू नहीं की थी तब मुझे नहीं पता था कि बैंगन भी परमानेंट चले रहते हैं। तो बैंगन हो गया आपका, टमाटर हो गया, मिर्ची, ये हमेशा चली ही रहती है, आपको सारा साल मिल जाता है। बस ये है कि टमाटरों को बारिश नहीं पसंद तो उसे हमें ग्रीन हाउस में लगाना पड़ता है। अब ये जो बेड हैं इनमें लगाया सारा का सारा लहसुन। लहसुन तो हमें बहुत ज़्यादा पसंद है, हम अपने पूरे साल का लहसुन अब उगाते हैं, तो हम लहसुन और हल्दी में अपना सेल्फ सफिशिएंट हो गए हैं। और कुछ है यहाँ पे दिखाने को? नहीं, ओके, और आगे चलते हैं। बस मैं एज तक ही जा पाऊंगा, उसके बाद तो सिग्नल रुक ही जाता है। आ ओके मनन, फिर भी छोटे या बड़े अगर हम इज्जत दे तो अच्छा ही है ना, सुनने वालों को भी ऑड नहीं लगता। ये जो है ये है भाबड़ी। तो आप देख रहे हैं कि ये जगह जगह से हमने जो काट लिए तो हार्वेस्ट हम करते हैं, तो हमारी कोशिश होती है कि फूल आने से पहले हार्वेस्ट कर लें, पर again we are always not on top of what we are doing, मतलब हम हमेशा टाइम रहते चीज़ें नहीं कर पाते। अब ये जो भाबड़ी है इसको फूल आ गए हैं तो इसका फ्लेवर थोड़ा फीका हो जाता है और इसके जो बीज हैं हम बचाएंगे। भाबड़ी का बीज का एक फ़ायदा ये है, भाबड़ी का बीज अगर आप खाएं तो ये पेट में जाके फूल जाता है, चिया सीड्स की तरह ही। तो ये जो है डाइटिंग वाले लोग इस्तेमाल करते हैं कि भाई भूख उन्हें ज़्यादा ना लगे।
मटकों को जावेद जी मैं अच्छी के जाते हुए दिखाता हूँ पक्का। ये है मोरिंगा, जिसे हम ड्रम स्टिक के नाम से जानते हैं। मोरिंगा के भी हमने बहुत से पेड़ यहाँ पे लगा दिए हैं। और इसकी क्या है, जैसे ये बड़ा होगा ना तो इसकी ये जो चूंडी है ये हम काट देंगे ताकि ये बहुत ज़्यादा हाइट में ना जाए, नहीं तो ये पूरा भाग जाता है। भाग जाता है मतलब पूरा ऊपर बड़ा हो जाता है, फिर ना तो हमारे को इसकी ड्रम स्टिक खाने को मिलेगी और ना ही इसके हम पत्ते हार्वेस्ट कर सकते हैं। बाय the way farm में जगह जगह हमने ये लगा रखा है शुगर केन। अब मैं वेट कर रहा हूँ, हमारे यहाँ भी एक विजिटर आई थी साउथ से, तो उन्होंने कहा था कि वो हमें मशीन दिलवा देंगी जिससे हम हाथ से ही गन्ने का जूस निकाल पाएंगे। नहीं तो अभी क्या है, हमें फिर मार्केट भिजवाना पड़ता है, फिर इकट्ठे सौ सौ लीटर, सवा सौ लीटर हमारा वो इकट्ठा हो गया था जूस, फिर उसको संभालते रहो तो फर्मेंट भी वो बड़ी जल्दी हो जाता है। ये लगे केले, तो केले भी हमें ईयर राउंड मिलते रहते हैं। उदय जी, अगर आप हमें डोनेट करना चाहते हैं, हमारी वेबसाइट पे सपोर्ट का लिंक है। और माधवन, माधव आनंद जी, आप बिल्कुल आ सकते हैं। हमारा इस समय विजिटर्स भी आ सकते हैं साढ़े नौ से बारह शनिवार छोड़ के, और वॉलंटियर्स भी आ सकते हैं। ये सारी डिटेल्स वेबसाइट पे हैं। आ, यशमिता राठौर जी, मैं आपको जो भी अगर आपके स्पेसिफिक सवाल हैं उसका जवाब दे सकता हूं। अगर आप पूछे कि मैं एनजीओ कैसे शुरू करूं, इतने ब्रॉड क्वेश्चन का मैं आंसर नहीं दे सकता। उसके लिए बेहतर होगा कि आप यहां वॉलंटियर करें और चीज़ें जानें। फार्म के आसपास तीन होम स्टेज हैं जहां पे आप रह सकते हैं। ये हमारा फार्म स्टे है, ये तो इस समय बंद है, सिर्फ वर्क एक्सचेंज वाले लोगों को हम यहाँ पे ठहराते हैं या एम्प्लॉयज़ को। ओके, ये जो हमारी ज़मीन है इस पे हम कुछ खास उगा नहीं पा रहे थे, हमने हल्दी लगाई थी पर ये सूखी थी, तो अब इसमें हम नए बेड्स, एक बारी जब हम फर्स्ट टाइम बेड बनाते हैं तो हम खोद के तैयारी करते हैं, तो वो हम बना रहे हैं और फिर यहाँ पे भी हम चीज़ें उगा पाएंगे। एक्चुअली मैं फार्म में एक farming की छोटी सी क्लास भी दे रहा हूँ। I know थोड़ी छोटे मुँह बड़ी बात, छोटा मुँह बड़ी बात वाली बात है, क्योंकि मुझे खुद इतना अनुभव नहीं है, पर जो हमारी मीडिया टीम है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थी farming में, तो जितना मुझे पता है उतना मैं उन्हें सिखा रहा हूँ। तो ये पैच उनकी प्रैक्टिस के लिए तैयार हो रहे हैं। शर्मा जी, मेरी दिवाली अच्छी थी, जैसे एक नॉर्मल डे होता है, एक्सेप्ट थोड़ा मेल जोल ज़्यादा रहा, तो वो अच्छा लगा कि भाई कुछ लोगों से जो मेरे करीबी हैं पर मैं नहीं मिल पाता, तो इसी बहाने फार्म से निकल के मुलाकात हो गई। विकास मिश्रा जी, आपको फार्म के लिए कोई बहुत ज़्यादा जगह नहीं चाहिए।
एक सेकंड में आपको जवाब देता हूँ, पहले मैं एक एक बारी ऑडियंस से पूछ लूँ। देखिए, अब मैंने आपको फार्म सारा दिखा दिया है तो अब मैं क्यू एन ए कर सकता हूँ। तो मैं ये कैमरा घुमा लेता हूँ और आपके जो भी सवाल हैं आप मुझे बताइएगा, और मैं सबसे पहले विकास जी का सवाल जो है उसका जवाब देता हूँ। ये कैमरा घुमाने का तो भैया मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि कहाँ से घूमेगा। आ, आ गया। ओके, तो अब मैं यहाँ पे एक जगह बैठ के जवाब देता हूँ। विकास जी, अगर आप गूगल करें ना तो एक स्क्वायर फुट गार्डनिंग करके भी एक चीज़ होती है, तो आपको अगर आपके पास सिर्फ नौ स्क्वायर फुट का एरिया है तो उसमें भी आप चीज़ें उगा सकते हैं। तरबूज तो एनिमल एरिया में है, मैं उससे आपको नहीं मिलवा पाऊंगा। सिर्फ जो एक जिस जानवर से मैं आपको मिलवाऊंगा वो है मटको, पर तरबूज आज के अपडेट में आएगा। रूफटॉप farming के लिए आपको एक रेज्ड प्लेटफॉर्म चाहिए ताकि छत से लग ना रहा हो। एक आपने मान लीजिए जैसे कूलर का स्टैंड होता है, वैसे एक स्टैंड बनवा लिया, उसके ऊपर आ, जैसे कूलर की ही बॉडी होती है, जैसे नीचे जिसमें पानी रहता है वैसी आपकी बॉडी हो, अगर वो तीन से चार इंच भी है तो इतनी जगह काफ़ी है, इसमें आप काफ़ी चीज़ें उगा पाएंगे। नरेंद्र जी, ये तो बड़ा अच्छा है कि आपने एक डॉग को, दो डॉग्स को और एक बिल्ली को अडॉप्ट किया। Who is that foreign girl? मुझे नहीं पता आप किसकी बात करें, शायद आप जो की बात करेंगे जो हमारी एक को फाउंडर है। अच्छी farming के पांच तरीके, मैं आ, मैं तो सिर्फ एक ही जानता हूँ, no till farming. <laughs> ओके, मैं एक चीज़ मुझे दिखी जो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, ये है चाइव्स। चाइव्स क्या है कि ये सिर्फ लहसुन के पत्ते हैं, पर ये सारा साल लगे रहते हैं। तो सारा साल अगर आपको लहसुन का फ्लेवर चाहिए, आप लहसुन नहीं बचा पाते इतना, तो आप चाइव्स लगाइए। अब इसको मैं अभी तो बांट नहीं सकता, पर जैसे इसको लगाए हुए दो साल हो गए, अगले साल मैं इसको अलग अलग करके और सेपरेट कर सकता हूँ, और फिर ये भी वहाँ पे भी ऐसे बड़े बड़े गुच्छे हो जाएंगे। मैंने इसको सेपरेट करना शुरू कर दिया है वैसे जल्दबाजी में, वैसे एक साल और रुकना चाहिए। ये देखिए, ये देखिए, तो ये आपको देगा। तो ऐसी छोटी मोटी जो हर्ब्स है ना, ये तो आप घर में भी बड़े आराम से गमलों में भी लगा सकते हैं। ये है स्टीविया। स्टीविया जो है ये आपका स्वीटनर का ऑल्टरनेटिव है, चीनी का ऑल्टरनेटिव है, इट्स स्वीटनर। इसको जैसे अगर आप मधुमेह के रोगी हैं तो चाय में आप चीनी की जगह इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपका मधुमेह ठीक नहीं करेगा, पर आपको चीनी का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा। By the way, anything else can be grown on terrace?
बहुत कुछ उग सकता है। बोरी में आलू उग जाएँगे, लहसुन उग जाएगा, प्याज उग जाएगा, छत पे इनफैक्ट अलसी तक आप उगा सकते हैं। ये देखिए, अब हमारे को कई लोग, कई बारी जो पपीते हैं वो अपने आप कंपोस्ट से उगाते हैं, कई बारी कोई बीज देता है। ये जो पपीता है अपने आप उगाया है, पर ये आज तक का हमारा बेस्ट पपीता है। ये ना तो बहुत ज़्यादा हाइट पे गया है और इसमें बहुत बड़े बड़े पपीते लगे हैं, लेकिन सर्दियों में फ्रॉस्ट में ये जो है इसका मरने का बहुत ज़्यादा चांस रहता है। सनी जी, जॉब के साथ हमारी वेबसाइट पे देखिए जो पोजीशंस हैं, अगर आप उनमें से किसी में फिट होते हैं तो प्लीज़ अपना रेज्यूमे भेज दीजिएगा। हमारे यहाँ जॉब का जो सबसे बड़ा क्राइटेरिया है, हम कहते हैं पहले लोग आके टू वीक्स वॉलंटियर करें और फिर वो जॉब हम उन्हें दे पाएंगे। अगर वो पहले आप रेज्यूमे भेजिए, अगर अप्रूव होते हैं वो बात तब की है। शौर्य जी, मैं इतनी व्यवसायिक तौर पे हम फार्मिंग नहीं करते तो कॉस्ट वगैरह का हमने इतना ध्यान तो नहीं रखा। फ़िलहाल सिर्फ ये है कि भाई जो बीज बेच के और ड्राइड हर्ब्स बेच के जो हमारा फार्म स्टाफ है उसकी सैलरी निकलनी चाहिए। फार्म में इस समय हमारे पास सिर्फ एक व्यक्ति हैं, रविंदर जी, जो फार्म देखते हैं, और बाकी बाकी लोग उनकी कभी-कभी मदद कर देते हैं। आ, अंकिता जी, ओट्स के बारे में, तो ओट्स जो हैं आपके लगते हैं ये इसी मौसम में जो आपको घास मैं उस तरफ लेके नहीं जा पाया, वहाँ पे सिग्नल नहीं आएगा, तो वो हम उसको जॉई कहते हैं, not jaw, jaw is barley, जॉई कहते हैं, पतला सा बीज रहता है, ये हम लगाते हैं और इसकी जो घास काट काट के हम पशुओं को हरे चारे के तौर पे देते हैं। पर इसको हम बीज पे जाने दें, क्योंकि हम जाने देते हैं क्योंकि हम बीज बचाते हैं, जॉई हम अपने बीज के लगाते हैं अधिकतर। वो जो बचता है वो ओट्स है, उसकी आगे फर्दर प्रोसेसिंग कैसे होती है ये मुझे नहीं पता, पर उसका जो दूध बनता है वो काफ़ी पौष्टिक रहता है और जैसे कुछ भी आपने गाढ़ा बनाना हो, जैसे खीर बनानी हो, उसके लिए वो दूध बहुत ज़्यादा कामयाब है। डॉक्टर पालीवाल जी, बिल्कुल हम इस समय एक और फार्मासिस्ट की तलाश में हैं, तो आप अपना रिज्यूमे भेजिए, पर हम किसी लोकल को चाहते हैं, नहीं तो आ, लोगों को ठहराने की बहुत समस्या रहती है। क्रेजी कैंडी जी, अगर मैं इंग्लिश में बात करूंगा तो जो हमारी अधिकांश ऑडियंस है ना वो, सॉरी ये मैं इंग्लिश में बोलना पड़ेगा। Crazy Candy, if I talk in English then most of our audience which is way more comfortable in Hindi, they won't be able to understand me, sorry. But probably I'll do uh, next Friday, you will see a farm tour which is a year old, but from this exact season, it's that's in English.
आ, नहीं निशान जी हम वो आ, उसकी सेल नहीं करते आ, फूलों की। हम सिर्फ वो ओके हम सिर्फ कैलेंडुला का जो फूल है वो उगाते हैं काफ़ी तादाद काफ़ी अमाउंट में ताकि हम उसका तेल बना सकें। बाय द वे ये रहा मटको। मैं आपको दिखाता हूँ मैं इसको ये इसको ये वाली जो बेरीज हैं ये बहुत ज़्यादा पसंद हैं। तो खाने को पड़ता है ये ना ऐसे जैसे पूछो मत। रुको। आनंद जी जो ओट्स मिल्क है उसका टेस्ट जो है नॉर्मल मिल्क से फ़र्क रहता है। सॉरी मैं एक सेकंड ना इस पर फोकस करता हूँ ये मेरा उंगली खा जाएगा नहीं तो। ले भैया तू डरा मत मुझे। घेर दिया ना तूने। ये। आ, मैं आपका नाम तो नहीं पढ़ पाया आपका हाँ अंजू आप वॉलंटियर कर सकती हैं बिल्कुल लेकिन सारी जो जानकारी है हमारी वेबसाइट पे है। लोग मुझसे बहुत नाराज़ होते हैं कि मैं फ़ोन पे नहीं आता पर सच में अगर फार्म भी चलाना है वीडियोस भी बनाने हैं और इसको आगे भी बढ़ाना है तो मतलब समय की इतनी कमी रह जाती है बहुत ज़्यादा। और जो समय मिलता भी है तो उस समय मैं इमोशनली इतना ड्रेन्ड होता हूँ कि उस समय मैं किसी से बात नहीं करना चाहता क्योंकि फिर बंदा शॉर्ट टेम्पर्ड हो जाता है जब लो एनर्जी होता है तो। एनीवे नई गोलमई जी we don't train horses in Peepal Farm. ठीक है तो आज का तो आ, फार्म का अपडेट इतना ही था। By the way Daulat Ram ji hi कह दो। <laughs> अब दौलत राम जी और बिंद्रेश वो पीछे आपको टीन की छत दिख रही है ना वहां पे मूव हो गए हैं। अंजू जी हमारी वेबसाइट है peepal farm dot O R G. Irfan ji हमारे विलेज का नाम है धनोटू। आप लोगों को जो ये जो सवाल है ना वॉलेंटियरिंग हम कहाँ हैं ये सब तो अगर आप people farm गूगल करें तो ही मिल जाएंगे। तो हाँ बस इतना ही था। <laughs> सॉरी मतलब कि ये जो सवाल है इसके लिए आपको ना हमें फ़ोन करने की ज़रूरत है ना ईमेल। ये सवाल तो हमारे वेबसाइट पे आंसर्ड हैं और गूगल पे भी आंसर्ड हैं। ठीक है, thank you so much for watching. और आप लोग अपडेट मत मिस करिएगा, अपडेट एक आध घंटे में आ जाएगा। बाय।